जै श्री राम, जै हनुमान दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्उब चेनल सरोज आस्ट्रो में, आज हम जानने वाले हैं कि सपने में बंदर से प्यार करना कैसा होता है? या बंदर को खुश देखना कैसा होता है? दोस्तों हमें पता है कि जानवर हो या इनसान हमेशा खुश ही अच्छे लगते हैं जब हमें कोई जानवर या इनसान खुश दिखाई देते हैं तो हमें उससे बात करने का या प्यार करने का मन करता है दुखी इनसान को कोई प्यार नहीं करता है हाँ ये अलग बात है कि उसका दुप देखकर उस पर कुछ समय के लिए दया जरूर आ जाती है बात करते हैं सपने की अगर आप सपने में खुद को एक बंदर को प्यार करते हुए देखते है या आप एक बंदर को लाण लड़ा रहे होते है अब एक बंदर को इन्शान की तरह प्यार कर रहे होते हैं तो ये सपना आपके लिए शुब संकेत देता है ये सपना बताता है कि आने वाले दिनों में आपका चित एकदम शान्थ होने वाला है पहले आपको बात-बात पर गुस्सा आ जाता था अब वो गुस्सा शान्थ हो जाएगा अगर आप बंदर को प्यार कर रहे हैं और बंदर आपको चात रहा होता है तो इसका अर्थ है कि आने वाले दिनों में आप उस मंजल पर पहुँच जाएंगे जिस तक पहुँचके आपने सपने देखे थे लेकिन इस बीच आपको कई लोगों की आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ सकता है अब बात करते हैं सपने में बंदर को खुश देखना कैसा होता है दोस्तों जानवरों की वास्तविक खुशी खाने पीने में होती है वो इंसानों की तरह अनाज इकठा नहीं करता है और ना ही अपने भविश्य की तयारी करते है जानवर बरतमान में जीते है इसलिए वो बहुत खुश होते है आप सपने में देखते है कि आप बंदर को कुछ खिलाते है और बंदर बहुत जादा खुश होता है तो ये सपना इस बात का संकेट देता है कि आने वाले दिनों में आपकी दुश्मनों से मित्रता होने वाली है अगर आपका दोस्त लंबे समय से आप से दूर है या बिछडा हुआ है तो आने वाले दिनों में आपका विछणा हुआ साथ ही मिल सकता है अगर आपकी कोई इज़त नहीं करता है आपका मान सम्मान खतम हो गया है तो इस सपने के बाद खोया हुआ मान सम्मान वापिस लोट आएगा अब बात करते हैं सपने में बंदर को कंधे पर बैठे देखना कैसा होता है दोस्तो सपने में किसी बंदर को अपने कंधे पर बैठा हुआ देखते हैं आप देखते हैं कि बंदर आपके साथ मित्रता पूर्वक विवहार कर रहा है तो इस प्रकार का सपना आपके लिए शुब संकेत माना जाता है ये सपना आपकी सफल यात्रा की और संकेत करता है कि आने वाले दिनों की आप किसी प्रकार की यात्रा करने वाले हैं और वो आपकी यात्रा सफल होने वाली है अब बात करते हैं सपने में बंदर को हसते हुए देखना कैसा होता है। दोस्तों आज तक मैंने किसी जानवर को हसते हुए नहीं देखा है। क्या आपने किसी जानवर को हसते हुए देखा है। आप सपने में देखते हैं कि एक जानवर इंसान की तरह हंस रहा है। तो ये सपना आपके लिए शुब संकेत माना जाता है। ये सपना इस बात का संकेत देता है, कि आने वाले दिनों में आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है। अगर आपका कोई मान सम्मान नहीं करता है, हर जगह आपको अपमान का सामना करना पड़ रहा है, उस दौरान आपको सपने में हस्ता हुआ बंदर दिखाई देता है, तो ये सपना इस बात का संकेद देता है, कि आने वाले दिनों में आपका मान सम्मान बढ़ सकता है. अगर आपकी किसी से पुरानी दुश्मनी चल रही होती है, उस दौरान आपको इस प्रकार का सपना आता है, तो ये सपना इस बात का संकेद देता है, कि आने वाले दिनों में पुरानी दुश्मनी खतम हो जाएगी. अब बात करते हैं सपने में नकल्ची बंदर देखना कैसा होता है सपने में किसी बंदर के द्वारा आपके नकेल करते हुए देखना आपके बचकाने व्यवहार को दर्शाता है कि आप में अभी भी बच्चों जैसी बुद्धी है आप दिखने में परिपक हो गए हो लेकिन आप दिमाग से अभी भी बच्चे जैसे हो तो इस प्रकार का सपना आने पर अपने आपको बदलने की जरूरत को दर्शाता है जय श्री राम, जय हनुमान दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चेनल सरोज आस्ट्रो में आज हम जानने वाले है कि सपने में बंदर को संभोग करते देखना कैसा होता है दोस्तों संभोग वैसी कोई बुरी बात भी नहीं है क्योंकि इस पुरी दुम्या की उत्पती संभोग से ही संभव है बिना संभोग के इस प्रित्वी पर जीव पनपता ही नहीं लेकिन कई जगह हम संभोग को अपवित्र मान लेते हैं हम जिसको बहुत अधिक मान सम्वान देते हैं, उसे संभोग जैसी चीज से दूर रखना चाहते हैं। अगर आपसे कोई कहदे की भगवान भी संभोग किया करते थे, तो आप भरक जाएगे, या कोई कहदे की आपके गुरुजी भी संभोग करते हैं, तो आप उसे गुरु मानने से इंकार कर देते हैं। जबकि ग्यान और संभोग का कोई संबंद नहीं है एक संभोगी व्यक्ति ग्यानी हो सकता है जिसने जीवन में संभोग नहीं किया वो संभोग की व्याख्या कैसे कर सकता है हम बंदर को हनुमान जी के दूद के रूप में देखते हैं इसलिए हम बंदर को भी हनुमान जी की तरह बहुत ज़्यादा पवित्र मानते हैं जब सपने में हमें संभोग करता हुआ बंदर दिखाई देता है तो हमारे मन में बुरे बुरे विचार उठने लग जाते हैं जबकि ये सपना हमारे लिए बहुत ही शुब संकेत माना जाता है ये सपना बताता है कि आने वाले दिनों में आपको कोई खुश खबरी मिल सकती है आप जिस व्यक्ति को लंबे समय से समझाने का प्रयाश कर रहे है वो व्यक्ति अपने आप ही समझ जाएगा आपका काम पहले की तुलना में आसान हो जाएगा